नमस्कार दोस्तों इस वक्त मैं हूँ दिल्ली के बापरोला गाउं की एक गोशाला में मेरे साथ है नीर आरिया जी टीचिंग करते करते इन्होंने लोगों को शुद दूद पिलाने के लिए पंच गववे के शुद उत्पात देने के लिए नौकरी छोड़ दी और फिर गो हैं और अपनी गाय के पंच गववे से यह चीजें तयार करती हैं और लोगों को पहुंचाती हैं यह वीडियो हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि शुद चीजें करने वाले लोगों की मार्केटिंग में दिक्कत आती है इन्हें भी यह दिक्कत आई लेकिन टेक्निकल फा relevant product हैं यह कैसे तयार होते हैं सेहत में किन-کिन चीजों में फायदा करते हैं कौन सी बीमारियों को ठीकते के जिया सईसुना आपने चीजें आप देख लेए खाने और पीने वाली यह सेहत को फायदा देती हैं यह तक्रारिस्ट है यह दूध है यह गी है यह महापंचबे दृत नश्चे है जो नाक में डालते हैं वह बहुत चीजों को ठीक करता है यह चाच है यह फ्लेवर्ड गो मुत्र है जिसे संजीवनी रसका नाम दिया गया है डोक्टर राके सग्रवाल जी के द्वारा यह गो मुत्र का अर्क है यह गो अर्क है और यह देखिए गोबर से बर्ण सब्सक्राइब करते हैं अब यह बाइक सकते हैं टेकनिकल वार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन भी दबायाने वाले वीडीयो की नोटिशिकेशन आपको मिलती रहे देखे जी मैंने देशी गोपलन शुरुआत की थी देशी गाय के दूध से लेकिन देशी गाय के दूध से गोशाला सस्टेन होती नहीं है और मैंने काफी दो साल तक इसमें संगर्ष किया और फिर मुझे इस बात का आशाष हुआ कि मैं सिरफ दूध पर काम करूँगी तो वहाद ना वह उसके तो पर काम करना स्टाट राट किया जो हमारी जो देशी गाइ उती है वह थी आर्फ दीए जिसमें गोमुत्र और दूध है गोबर्भ और दूध है तो दूध पर पर काम करेंगे तो सस्टेन नहीं हो पाएगी और वही सेम जो गुण उसमें के दूद में वह उसके गोमुत्र में भी है और गोबर में भी है और जब हम तीनों गवयों पर एक साथ काम करेंगे यानि कि पंच गवय पर काम करेंगे जो इन दो इंडारेक्ट है उनमें इंडा देशी गोमाता की छाथ से बनती है इसके अंदर मैंने पांचो परकार के नमक अजवाइन हरड़ा आवला बहेडा सब डाला गया इसके और इसको 41 डेज तक एर टाइट स्टेनलेस स्टील के बरतन में बंद करके रखने के बाद जब वो फर्मेंट हो जाता है उसके बाद यह तैयार होती है और इसके जो बैनिफिट है वो यह किसी को भी अपच है हजम नहीं होता कॉंस्ट्यूपेशन है या बवाशीर जैसी बिमारियों में भी यह बढ़िया काम कर रहा है कहने का मतलगी है कि पेट से संबंदित कोई भी बिमारी है तक्रारिस्ट बहुत ही फायदेमद है यह देशी गोमाता का दूद है जो हम दोनों टाइम निकाल सुबह निकालते हैं तो धारुशन दूद खुद अपने आथों से निकाल कर ग्लास बो जितनी भी दूरी पर होगा उसके इसाब से उसका डिलिवरी चार्ज अलग है यह है महा पंच गव्य घरत नश्य यह देशी गोमाता का जो बिलोना विदी से बनाएवा घी है उससे मैंने यह नश्य तयार किया है और इसका जो फार्मूला है वो करना अटक में एक के उपर लोगी कडाई रखी रहती है और जब वास्प बंड कर पानी उड़ जाता है तो मुर्चित गी में कुछ जड़ी बूटियां डाल कर अपंच गव्य घरत नश्य बनाए गया है इसके जो बैनिफेट है वह किसी को नजला है बहंकर जुखाम है नींद नहीं आती है खराटे आते हैं साइनस है इवन नाक की हड़ी बढ़ जाते है तो उसका उपरिशन तक नहीं कराना पड़ेगा और दोनों नाकों में एक एक बूंद डालने से यह पूरी तरह से क्योर हो जाता है और यह बिलोना वीदी से बढ़ाया वग्झी जो में अपनी देशी गोमा बना उसमें जमा देते हैं और सुबह उससे मक्खन निकाल कर और शाम को फिर से मक्खन से घी बनाए जाता है और यह जार में डालकर आप लोगों तक पहुंचाए जारे और यह हमारी देसी गोमाता के दूद से बनी बिलोना विदी से बनी च्छाच है जो हम मारे आसपास के एरिया में सुबह जब दूद जाता है सुबह के दूद के साथ इसको भी डोर टूद भेज रहे हैं यह है फ्लैवर्ड गोमुत्र जो हमारी जो देसी गोमाता है उसका सुबह का सब्सक्राइब तीन से चार बजे के बीच जब वो सोकर उठते है तो उसके पहले गोमुत्र जाती है उसके बाद मैं अब अपने दिरे दिरे अपने जो दूद के क्लाइंट है या जो लोग बीमार है उनको भी देना स्टाट कर रही हूं इसका मैंने जो खुद यूज किया है मुझे मैं अपना ही बतारी मुझे कासी हुई थी कुछ दिन पहले और मैंने दो दो औरेंज और पाइनेपल की फ्लेवर्ड बनाया हुआ है यह देसी गोमाता के गोमुतरशे बनाया गया है लेकिन इसकी विदी है इसको गैस पर बनाया जाता है और जब यह भाप से एवोप्रेट होकर बनता है यह भी हर बिमारी में काम करता है इसके लिए अलग-अलग यह भी मैंने राजी दिख्षिजी के गुरुकुल से सीखी थी इसके अंदर पोदिनासत अजवायनसत और भीमसेनी का पूर होता है यह एक परकार की फस्टेड है यह हर गर में होना बहुत जरूरी है कोई भी छोटी से चोटी बीमारी बड़ी से बीमारी बड़ी बीमारी है इसमें हमने कुछ जड़ी बूटियां डाली है जैसे लोबान और जटामासी जब हम इसको इसके अंदर डालते हैं तो इसकी खुश्बू हो जाती है जैसे दिली जैसे शहरों में हर रोज हवन करना तो पोशिबल नहीं है लेकिन अगर हम इसमें से एक हर रोज सुबह अ है उसमें हमने चाच और गुड उसका गोल बनाकर डाला है और गुजरात से लेकर आए हैं और उसका चिड़काओ करते हैं और गुबर को हम गिला रखते हैं और यह लग बग डाई से तीन महिने में तयार हो जाता है इसको चान कर पैकेट में बंद करके दिली के अवासियो को हम किचन गाडनिंग के लिए प्रोवाइड कर रहे हैं यह दूबत्ती की स्टिक्स है यह भी गाय मता के गोबर से बढ़ी हुई है और यह मात्र दस रुपे की है और इसको जलाने से जो घर का वातावन वो शुद हो जाता है नेगिटिव एनरजी चली जाती है कोई भी पंच गवे से सामान बनाया है यह मैं खुद भी उज़ करती हूं और चाहती हूं कि जो लोग बिमार है या जिन लोगों को शुद्ध सामान क्या शक्ता है वो हमसे इसको परचेज कर सकते हैं गवशाला को सस्टेन करने के लिए यह बहुत जरूरी है चाहिए वो कहीं भी देशीगाई की उसे देशीगाई के दूद के साथ इन अन्य प्रोडेक्ट पर भी काम करना पड़ेगा अगर उसको सस्टेन करना है तो तो दोस्तों जैसा नीरारिया जी ने बताया पिल्गुल शुद चीजें तयार करती हैं और आप तक पहुँचाना चाहती हैं इसलिए हम ये वीडियो दिखा रहे हैं आपको ये चीजें सही हैं तो नंबर दिया हुआ है आप इन से ले सकते हैं एक और चीज आपको बताना करेंगे ये प्लैटफार्म इसलिए शुरू किया गया है क्योंकि हम ज्यादा किसानों तक नहीं पहुंच पाते कुछ किसानों को ही आप तक दिखा पाते हैं लेकिन बहुत सारे इसे किसानों जो अच्छा काम करें उनको भी इस प्लैटफार्म पर जोड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले